सो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Rataan Lambiyaan Lofi Beat Shake Effect status video edit करने वाले हैं। बहुत ही कमाल की आज की हमारी वीडियो होने वाली है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो और वीडियो को बनाने से पहले यहाँ पर आपको मेरे कुछ मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो मटेरियल्स आपको कैसे मिलेंगे वो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। तो मटेरियल्स के लिए आपके मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद जहाँ पे ऑल मटेरियल्स लिखा उसके जो लिंक है वहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है। जैसे वहाँ पर क्लिक करोगे वहाँ पर एक पेज ओपन हो जाएगा जो कि कुछ इस तरीके से होगा। यहाँ पर आपको एक पोस्ट मिलेगी, पोस्ट का टाइटल है किथे चलिए तो lofi beat status editing learn editing. और यहाँ पर हमारे देखिए वेबसाइट का लोगो देख लीजिए, जो हमारे चैनल का लोगो है वही लोगो होगा। तो इस वाली पोस्ट के अंदर आपने जाना है, ठीक है। पोस्ट का टाइटल आप यहाँ पे देख लीजिए, इस वाली पोस्ट के अंदर वीडियो से रिलेटेड सभी मटेरियल्स मिल जाएंगे। तो चलिए आज के वीडियो को हम प्रीव्यू देख लेते हैं।
तेरी मेरी गल होगी मशहूर
ना कभी तू मुझे नजरों से दूर।
चलिए।
जानदा दिल ये तो जान दिया तू।
तो दोस्तों इस तरह की वीडियो बनाने के लिए आपको Alight Motion ऐप को ओपन कर देना है। Alight Motion ऐप को ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर मैंने जो XML preset दिया है उस वाले XML preset को आपको अपने Alight Motion में इंपोर्ट कर लेना है। अगर आपको इंपोर्ट करने में कोई भी दिक्कत होती है तो उसको कैसे इंपोर्ट करते हैं उसका अलग से मैंने वीडियो बनाया है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। How to import XML preset in Alight Motion, उस वाले वीडियो को देख लीजिए और अपने Alight Motion में इंपोर्ट कर लीजिए। जैसे इंपोर्ट करोगे उसके बाद उसमें यहाँ पे जो नीचे जो प्रोजेक्ट्स लिखा है वहाँ पर आप जाओगे तो फर्स्ट नंबर पे ही ये वाला यहाँ पे इस तरीके से आया होगा, ठीक है। तो इस वाले XML preset प्रोजेक्ट को आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्रोजेक्ट होगा। तो यहाँ पर आप प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, इमेज एंड वीडियो पे जाएंगे और सबसे पहले जो लिरिक्स वीडियो मैंने दिया है उस वाले लिरिक्स वीडियो को यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर लीजिए। अब ऐड करने के बाद यहाँ पे देखिए जहाँ पे लिरिक्स वीडियो खत्म होता है वहाँ से आप आगे आओगे तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से बीट मार्क आपको देखने को मिल जाएंगे, ओके। तो ये जितने भी बीट मार्क है ना उतनी फोटो को आपको ऐड कर लेना, ठीक है। फोटो को कैसे ऐड करना है तो यहाँ पे देखिए रेड लाइन है, वहाँ पर अपनाना है। रेड लाइन के ऊपर आप आ जाइए। आने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए, इमेज एंड वीडियो पे जाइए, जो भी फोटो ऐड, ऐड करना चाहते हैं उस वाले फोटो को सिलेक्ट कीजिए, तीन डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर फिल स्क्रीन कर लीजिए। फिल स्क्रीन करने के बाद यहाँ पे दूसरी रेड लाइन है वहाँ तक जाना है और यहाँ पे कट वाले बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। आगे से जो फोटो कट होता है उस वाले बटन पे आप क्लिक करोगे इस तरीके से, ठीक है। तो फोटो कट हो जाएगी। इसके बाद एक पॉइंट आप आगे आएंगे, सिर्फ एक पॉइंट आपने आगे आ जाना है। आगे आने के बाद फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है, इमेज एंड वीडियो पे जाना है, दूसरी फोटो को ऐड कर देना है। इस वाली फोटो को भी यहाँ पे तीन डॉट का ऑप्शन पर जाके फिल स्क्रीन कर लेना है और यहाँ से आगे जहाँ पर रेड लाइन है वहाँ तक आना है और यहाँ पर इस वाली फ़ोटो को यहाँ तक लंबा कर लेना है, ठीक है। इसी तरीके से जितनी भी ये रेड लाइन मैंने मतलब जितने भी बीट मार्क मैंने दिए हैं उतनी फ़ोटो को आप ऐड कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे सभी फोटो को पहले फटाफट ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सभी फोटो को ऐड कर लिया। अब फोटो को ऐड करने के बाद यहाँ से आपको फिर से आगे आ जाना है, जहाँ पर पहली फ़ोटो है वहाँ पर आना है।
ओके, यहाँ पर इस तरीके से आने के प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है, इमेज एंड वीडियो पे जाना है और एक मैंने शेडो इमेज दिया है, इस वाली इमेज को ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा आगे आइए फोटो के ऊपर ताकि हमको दिखाई दे। फिर यहाँ पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाइए, स्केल के ऑप्शन पे जाइए और इमेज को आपको स्केल कर लेना है, ठीक है। पूरा नीचे तक आ जाए उतना स्केल कर लेना है। फिर पोजीशन के ऑप्शन पे जाना है और थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। अब यहाँ से बैक आना है। अब इस वाले वीडियो के एंड वाले पार्ट पे आ जाना है। एंड वाले पार्ट पे आने के बाद शेडो वाली इमेज पे क्लिक करके इस वाले बटन पे क्लिक कर देना, तो पूरी वीडियो में ऐड हो जाएगा। फिर से आपको आगे आ जाना है जहाँ पर हमारी ये वाली इमेज हमने ऐड की शेडो वाली, वहाँ पर इस वाले पॉइंट पे यहाँ पे आने के बाद फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है, टेक्स्ट के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर आप जो भी कुछ लिखना चाहते हो वो लिख दीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे सॉन्ग का नाम लिखा था, आप सॉन्ग का नेम लिखना चाहते हो तो वो लिख दीजिए, अगर कोई और चीज़ लिखना चाहते हो तो वो आप यहाँ पे लिख दीजिए। लिखने के बाद फॉन्ट के ऑप्शन पे जाइए, कोई भी एक फॉन्ट को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे कलर पे जाइए और वाइट कलर सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे साइज पे जाके जितनी भी साइज़ आप रखना चाहते हैं उतनी साइज़ यहाँ पे सिलेक्ट करके रख दीजिए। और फिर यहाँ पे इसको एक लाइन में करके इसको आपको नीचे की तरफ जहाँ पर मैंने ब्लैक शेडो ऐड किया वहाँ पर सेट कर देना है कुछ इस तरीके से। ओके, इस तरीके से सेट करने का राइट के बटन पे आप क्लिक कर लोगे तो राइट के बटन पे क्लिक कर लीजिए। इसके बाद फिर से आप यहाँ पे इस वाले प्रोजेक्ट के एंड वाले पॉइंट पे आइए और इसको इस वाले बटन पे क्लिक करके पूरी वीडियो में ऐड कर लीजिए। अब आपने फिर से आगे आ जाना है। ओके, तो यहाँ से हम देखिए ऐड करेंगे, यहाँ पे जो नाम लिखा उसमें हम इफेक्ट ऐड करेंगे। तो उसके लिए एकदम स्टार्ट में आपने आ जाना है, एकदम स्टार्ट में जहाँ पे प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है वहाँ पे आना है। यहाँ से नीचे आओगे और यहाँ पर देखिए एक चीज़ आपको मिलेगी जिसका नाम है राउंडेड रेक्टेंगल थ्री, ठीक है। ये पहले वाली लाइन ठीक है, राउंडेड रेक्टेंगल थ्री है, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। फिर इफेक्ट पे जाना है, तीन डॉट पे जाना है और कॉपी ऑल इफेक्ट कर लेना है। अब यहाँ से बैक आना है और इसको डिलीट करना है। पहले इसको डिलीट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जाके डिलीट कर लीजिए, लेयर डिलीट हो जाएगा, क्योंकि इससे अगर इसको आप रखोगे तो काफ़ी स्लो हमारी जो ये है प्रोजेक्ट काफ़ी स्लो चलेगा, ठीक है। तो अब देखिए जो टेक्स्ट वाले लेयर है वहाँ पर क्लिक कर देना है, इफेक्ट पे जाना है, तीन डॉट पे जाना है और इसको पेस्ट कर देना है। ओके, जैसे पेस्ट करोगे इसमें इफेक्ट आ जाएगा। ओके, फिर से आपको स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है, नीचे आ जाना है। अब ये जो सर्कल है इस वाले लेयर पर क्लिक कर देना है, इफेक्ट पे जाना है और फिर यहाँ से देखिए नीचे आओगे आप, ये बॉक्स ब्लर है ना, इसके आगे तीन लाइन है, वहाँ पे क्लिक कर लीजिए। अगर एडिट का ऑप्शन है तो एडिट कीजिए, फिर इसको डिलीट कर लीजिए। डिलीट करने के बाद ऊपर आइए और ये जो टाइल्स है उसके सामने जो लाइन है, ठीक है, यह जो लाइन है वहाँ पर आप क्लिक करोगे तो लाइन हट जाएगी। उसके बाद तीन डॉट पे क्लिक कीजिए और कॉपी इफेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ से बैक आइए, अब इस लेयर को भी यहाँ से डिलीट कर लीजिए। ओके, इसको हम डिलीट कर लेंगे। अब डिलीट करने के बाद आगे आइए और जितनी छोटी फ़ोटो है उन सभी फ़ोटो पे जाइए, इफेक्ट पे जाके तीन डॉट पे जाके पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। अब जितनी भी फोटो छोटी फ़ोटो आपने ऐड करी होगी उन सभी फ़ोटो में आपको यही इफेक्ट पेस्ट करना है। ओके, तो यहाँ पर मैं सभी जितनी भी छोटी फ़ोटो है सभी मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ।
तो सभी छोटी इमेज में ये वाला इफेक्ट पेस्ट करने के बाद फिर से आपको स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। स्टार्ट वाले पॉइंट पे आपका जो लास्ट में एक और लेयर है ये वाला राउंड रेक्टेंगल टू, उस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है और यहाँ से नीचे एक मिलेगा आपको ये वाला मैप वाला, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट मैप लिखा है। इस वाले इफेक्ट पे तीन लाइन पे जाके इसको आप यहाँ से डिलीट कर लीजिए। ओके, ये है, इसको आप डिलीट कर लेंगे। डिलीट करने के बाद यहाँ पे तीन डॉट पे जाएंगे और इसको आप कॉपी इफेक्ट करेंगे और इस लेयर को भी यहाँ से आप डिलीट कर लेंगे। अब इसके बाद आपको आगे आ जाना है, जितनी भी आपकी जो लंबी फ़ोटो रहेगी उन लंबी फ़ोटो पे जाना है, यहाँ पे इफेक्ट पे जाना है, तीन डॉट पे जाके पेस्ट कर लेना है, ठीक है। इसी तरीके से जितनी भी लंबी इमेज है सभी में आपको इस वाले इफेक्ट को पेस्ट कर देना है। ओके, तो यहाँ से इसको हम फटाफट से पेस्ट कर लेते हैं। तो सभी लंबी इमेज में पेस्ट करेंगे, फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आपको आ जाना है। आने के बाद इसको हम प्ले करेंगे तो कुछ इस तरीके से बनेगा। अब ये जो लेयर है आपकी लिरिक्स वाली, उस वाले लेयर पे क्लिक करें, ठीक है। लिरिक्स वाली जो वीडियो है उस पर क्लिक कीजिए, साउंड पे जाइए और इसके साउंड को आप ऑफ कर लीजिए। अब यहाँ से बैक आइए, स्टार्ट वाले पॉइंट पे जाइए, प्लस के आइकन पे क्लिक करके ऑडियो पे जाइए और जो सॉन्ग मैंने दिया है उस वाले एम पी थ्री सॉन्ग को यहाँ पर ऐड कर लीजिए। सॉन्ग को जैसे ऐड करोगे यहाँ पर आपकी ये वाली वीडियो पूरी कंप्लीट बन के तैयार हो जाएगी, ठीक है। जो सॉन्ग होगा उसके साथ एकदम परफेक्टली ये साउंड भी मैच हो जाएगा और आपकी वीडियो भी एकदम परफेक्टली बन जाएगी। जैसे ये वाली वीडियो कुछ इस तरीके से बन जाती है उसके बाद दोस्तों आपको वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। तो एक्सपोर्ट करने के लिए आपको सभी को पता है ऊपर की तरफ आपको एक्सपोर्ट का बटन मिलता है, वहाँ पर जाके वीडियो को एक्सपोर्ट कर लीजिए। जैसे वीडियो को एक्सपोर्ट करोगे ये वाली वीडियो जो है आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। दोस्तों I hope आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।